गुप्त सूचना के आधार पर डुम्रे पुलिस ने छापे मारी कर भारी मात्रा में अवयत शराब वई स्पीरिट बरामत किया है। मौके पर से दो लोगों को गिरखतार भी किया गया है। मामले के विश्तिरत ज्यानकारी रवेवार को गिरडी स्पी अमित रेनु ने पुराना पुलिस लाइन में प्रेशवार्ता कर दी। अंग्रेजी सराब, लग्डॉवल्स के 70 पेटी, 5 लिटर कैरमल कलर, 4 गैलन स्पीरिट, 250 रेपर, 1500 धकन, 500 लिटर का खालिस इंटेक्स, सॉल्यूबल एजन्स, स्टील का छोटा ट्रामादी बरामत किया गया। मौके पर से सुरेज सोरेन एवं अरविंद सोरेन को विरफ्तार कर लिया गया। विरफ्तार आरोपियों ने बताया कि यह कारो बार जमुवा थाना छेतर के जोरा सांथ के रहने वाले राजेस वर्मा के द्वारा संचालित किया जा रहा है। बताया गया कि इन तीनों के विरोधिर दुम्री थाना में सुसंकत धराओं के तहत मामला तर्च किया गया है और आगे की करवाई की जा रही है। प्रेसवार्ता का दोरान डियस पी टू संतोस मिस्रा और दुम्री थाना प्रभारी राजो मुंडा भी मौजोद थे। दिनांग 10.4.2021 को प्राप्त सुचना नुसार यह पता चल रहा था कि दुम्री थाना अंतरगत ग्राम काना डि में कुछ लोगों के दुआरा आवायद रूप से सराब बनाया जा रहा है और उनकी बॉटलिंग तर एक मिनी प्लांट को अपरेट किया जा रहा है। मामले को देखते हुए और कात सूचना की कम्रिता को देखते हुए बिशेष्टीम का कठन के आगया इसमें अनुमंडल पलिस पलादीकारी दुम्री के नितृत में एक टीम का कठन किया गया जो जा करके उस तल पे चाप़मारी उनके दौरा रूप से किया गया। चापमारी की उपरांत भारी मातरा में शराब बरामत किया गया है वहाँ पे आपरेट किये जाने वाले मिनी शराब फैक्टरी का उद्धी बेदन किया गया है और वहां पर देखा पाया गया कि कापी मातरा में स्टिकर्स, बॉटलिंग प्लांट और शराब जो उन्होंने तियार किया हुआ जो खेप है, जो स्कृरिट है, इनको जब्ट किया गया विधिवत और दो लोगों की अरिस्टिंग की गई है अब तक, गिरफतार किये गये व झाल